पांसो किलोमेटर तक अपने हर वेंस में देते हैं पांसो किलोमेटर दारे के अंदर गर पहुंच पंदरा लिटर आज की गड़ी मोक्य का दूद त्यार है और दूद जैसे च्टाव आप लिटर दो लिटर और बढ़ सकती है कि नहीं जी बढ़ेगी बाई संदीब भाई दूद निकालते हैं यूटूब चैनल देखने वारे सभी पसूपाने भाईयों को संदीब स्वामी क नमस्कार स्वागत करता हूँ जी आपके अपने यूटूब चैनल पर तो आज की वीडियो भी दोस्तों एक बैस सेल के लिए वैलबल है इसकी मिलकिंग वीडियो लेकर देखें दूद वाली बैस है जो बाई डेरी मेंसाई पर काम करते हैं उनके लिए काक्वी शांदर ब को दिखा देता हूं कोई भी बाई दो समय तीन समय चार समय खुद उपस्ती तो करें मिलकिंग चेक करकर खरीद कर लेकर जा सकते हैं और जो वीडियो कवर करके दिखा रहा हूं वो टाइम और डेर्ट आविवर्स को दिखा देता हूं गूगल टाइम एंडेट तो दोस्तों पांच बजगर 47 मिन्ट हो चुकी है 21 नुवंबर गुरुवार को यह वीडियो आपके सामने कवर करके दिखाई जा रही है यह जो यह मिलकिंग वीडियो दोस्तों इसी समय कोई भी भाई खुद उपस्तित ओकर भी मिलकिंग चेक कर करें खृ़ीद कर लेकर जा सकते हैं यानि कि टाइम टु टाइम अपनी मिलकिंग कर सकते हैं बाकी पूरी जानकारी बाइसब से लेंगे और वीडियो शुरू से लेंगे सभी बाई एंड तक पूरा देखें राम राम संदीप भाई राम राम वीड को भी राम तो भाई सबसे पहले दन्यवाद जी और अपना सुबनाम और प्रोप्रियां का एडर्स सेर करें जी मेरा सुबनाम पिर्थ्यु राज है गाउं बाराज एड़ा जिला शिर गंगानगर एस्टेट है जो राजस्थान है जी ठीक है गंगानगर जिले से मातर 4-5 किलोमेटर दूर अपन भाइवाट नि आपंगी दूर साथ के साथ जो एक मीनी बैंस बगेहर बचे की जो खड़ी है बिल्कुल भिल्कुल संदिभाई धेलेंगे टाकि डरी भाई अठारा लेटर दूद है और बच्चा डेट हो गया है खल बटू है जैसे उसको बच्चा उसका डेट हुआ हुआ है वो भी आपको वीडियो में कवर करके दिखाऊंगा डेरी वाले जो डेरी वाले प्रकाम करते हैं उनके लिए बहुत अच्छी बैंस है और इसकी दार पस् ऐटेट तो सबसे पहले दोस्तों आगे वाले दुन सोनों की आप दाहर देख सकते हैं बिलकुल नरमतार की अबर 59% से भी आप देख सकते हैं कि पिछे वाले को रहे संदी बाई यह तो एक काग जी निम्बू है बिल्कुल पतली चमडी के बिल्कुल दूद वाली बहांस है लंबे समय तक दूद देती है और यह दो पिछे वाले थनों की विदार देख सकते हैं गोल मोटी नरम दार है कोई ब में देख सकते हैं तो कितः दिन की वियाई हो में और बच्चा में कट्ड़ा है चौदा जी संदी बढ़र पतली चमडी के लिए से अन較 ग्रूंट में को मकंभिन पास जी जी हाँ दो बैंसे एक और खड़ी है जी मेंडी है वो ठार लिटर दूद है बिलकुल दार दो वो इसको दार दो बटू आगे रखो बिलकुल पसमझाती है जी जी हाँ कि और इसने चृटाव कर दिया थी नहीं किया जी नियाँ अभी का चोटाव कर दिया संदीब भय च्टाव पर चलिए चल पड़ी तो दोस्तों अगाडी देख सकते हैं लगबग दो किलो से उपर उपर है जी हाँ जबी तो गाडी दोस्तों आपके सामने निकाल कर दिखा दिया है और दूद पूरा-पूरा आप आप एंड तक वीडियो देखें दूद नापकर भी दिखा देखें वीडियो लाइट तक देखें दूद भी बताएंगे आपको नापकर बताएंगे जी हाँ संदीब भई और सुबह कितने बजे मिलकिंग होई है जी 6 बजे संदीब और स्याम को लग बग 15 मिंट पहले बच वीडियो लुपर देखना चाहता है दो टाइम चाह टाइम वीडियो को लगर करके अपना दूद देखें जी और दूद देखके लेगे जाए अपनी सब्सक्राइब इसका प्राइज है जिसमें ट्रांसपोर्ट फरी है पांसो किलोमेटर तक अपने हर बैस में देते हैं पांसो किलोमेटर दारे के अंदर गर पहुंच अठासी जाल पेसका रेट है पंदरा लिटर आज की गड़ी मोक्य का दूद त्यार है और दूद जैसे च्टाव आप लिटर दो लिटर और बढ़ सकती है कि नहीं जी बढ़ेगी भाई संदीब भाई बढ़ेगी दूद बढ़ेगी तो कई पूस्ते हैं जैसे पंदरा किलो दूद वाली बैंस किते मिल जाएगी वह 20 बैंस का रेट है देखको संदीब भाई 222 का रेट है 227,85 लाकी सवा लाकी जैसी चीज़ है वैसा रेट है कॉंटेक्ट नमबर नहीं बोला जी आपने गंगानगर जिले से मातर चार से पांच किलो मेटर दूर अपना डैरी फार्म है तो दो रोड लगती है अपने फार्म को जाता है तो ब्रोकरी चार्ज आजार रुपे लेता हूं जी ठीक है और पट्रोल गाड़ी में उसका जलता है संदी ठीक है तो विल की वीडियो दोस्तों ओल्मोस्ट कंपलीट हो चुकी है दूद आपको नापकर भी दिखाता हूं और यहीं रख लो यहीं रख लो जी बच्चा चोड़ देना हूं तो दूद आपको नापकर भी दि देख सकते हैं तो अब कर देख सकते हैं अब कर दोस्तों एक लिटर का नाप है जिससे आप काउंटिंग कर सकते हैं एक दो तीन अदा लिटर से डाल देना उपर है चार पांच च्छे है कि साथ कुछ बच्चे कुछ दो सो ग्राम है वो दो सो ग्राम उपर साथ लिटर मान ले चोधा किलो अभी मतलब जैसे बाकिया पंद्रा मिंट पहले बता रहें पंद्रा किलो त्यार है या निगा यह दूस्तों आपको खोल चलाकर दिखा देता हूँ और मिल्किंग होने वाली है इसकी भी मिल्किंग बना देते चोटी नहीं है आप देख सकते हैं थोड़ी बेनी पासा दबाती है वो भी आप देख सकते हैं जो कुछ है संदी बाई सामने है ना जी जी बागी कलियर कट अपने बता दो पेमें इसके कई गराक बहुत शौक से लेते हैं और यह भी दूद वाली बेंस है दोस्तों आप दे गूगल टाइम एंडेट तो टाइम और देट दोस्तों इसका भी देख सकते हैं पांच बजगर पच्च बन मिंट होचके किस नमंबर को वीडियो कवर करके दिखा रहा हूं यह मन निकालो आप दूद निकालो जी हां तो कैसे दूद निकलता है इसका भी आपको वीडियो किया दार्दी यह पसंगी बस ऐसे पसंग जाती है और लंबे समय दूद दरी वाली बैसे दोस्तों बहुत अच्छी है कोई भी बाई डेरी वाले बाई वीडियो देख रहे हैं तो उनके लिए दोनों का भी शांदार बैस रहने वाली है 15 किलो जो पहले वीडियो में कवर के दिखा रहा हूं को आटो बकुल नर्म आट कि बीख वह damaged हुए और आज किता में हो चुका है साथ दिन की की विलकुल है ताजा इक हुए है साद दिन जे rist Science अच्छा जी 22 लिटर दूद की बैंस जी मालिक ने जो क्या 22 लिटर दूद देनी जी अपने तो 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 आपके सामने हैं एक मिंट में पसम पसम चुकी है पसमा भी आपको वीडियो में दिखा दूगा दार दी दार दे बैस यहन की ठंडी बैस का यह एक बच्छा दार लेती जो बैस दूद भी लंबे समय देती जी बाकी बैस की आइट वेट बोडिया बहुत शानदर है हां जी जी अब बटूआ रखो दार दो बड़ी आराम से दूद देती जी जी हां कि और व्याहत इसका तीसरा व्याहत संदीबाइस को भी तीसरा व्याहत है तीसरे व्याहत में आज अब इसका बच्चा नहीं है इसका बच्चा नहीं है इसका बच्चा रहे बिलुकुल पसम देखाओ तो बैस पसम चुकिए दोस्तों पसमने के बाद में आपको अडर को वाल्टी करीब से दिखा देता हूं है आप इदर आज़ो विसकी हो कोई बादे लिए तो खाली बाहली दिखाओ यह उपका सकते आप पसमने के बाद में थनों का साइज और आप देख सकते हैं जी अगाडी के दोनों थणों की सबसे पहले उसके बाद में दार देदो जी तो सबसे पहले दोस्तों अगाडी के दोनों थणों की दार आपको निकाल कर दिखाई जा रही है यह भी देख सकते हैं नरम दार है मोटी मोटी नरम दार है आप देख सकते हैं कोई भी बूर्चिता नहीं है कि अंदर से आप को फिर से कवर करगे दिखा देता हूं पिछे वाल उन्हीं और यह किछे बाड़े दोनों थोड़ों की रिवी दार देख सकते हैं बिल्कुल नरम चुवाई की बैसा ये भी आप देख सकते अजिदी कोई भी टाइम गेरा कोई कुछ नहीं लगा वाइब बाइब बाइब अपनी संतुष्टी कर ले ठीक है और अपने कोई बाइब ले तो टेम वीडियो कोल पे कोई यहां के दो टेम निकाल के ले जाए जी ओनलाइन ओफ लाइन का क्या प्रजिसर रहे जी ओनलाइन भी वेज़ देते हैं कोई दिक्कत नहीं है और कोई यहां के लिकाल के लिए जाए तो यह जैसे ओनलाइन कोई बुक करें तो क्या पांजार रुपर टोकन डाल दे संदी भाई ठीक है जी और दूद दिखाते हूं दो टाइम इलकिंग ठीक है कोई बाई जी और उसके पर आजे बनाएं साइड लवा के अजे कोई दिक्कत नहीं है इस मीनी के बैस का क्या रेट है जी मीनी बैस का पिचान में जार रुपर संदी भाई पिचान में और अठासी और कोई बाई एक साथ दोनों परचेज करे तो मान समान करते हैं संदी बाई जितना हुआ निकल दूर बढ़ेगी बाकी दो लिटर के अभी अगाड़ी है जी दूद वाली है दूद वाली दूद वाली बैस है जो भाई वीडियो देख रहे हैं उनको भी पता चलता है इतना तो पतली चमडी के अंदर हाइट वेड़ पीट पूटे की बहुत अच्छी है वजंदार बै वीडियो दोस्तों इसकी वीडियो में कवर करके दिखा दिये दो बैसे आज की वीडियो में दिखाई है जिसका भी दूद आपको नापकर दिखा देंगे चाहिए आप बरी बाल्ती देकर अनमान भी लगा सकते हैं उससाब से बाकी बैस यह भी दूद वाली है अच्छी दूद वाली बहाँस है दोनों की दोनों शांदार बहाँस हैं जो डेरी अपर काम कर रहे हैं आपर करना चाते हैं को नया फार्म करना चाता है को भाही दूद के लिए जी तो बहुत बड़ी है बह Citizens या बदेती है और और शोड़ा सतर लिटर खुला दूद्ध देदेगी वह जो भी मोक्य दूद्ध त्यार है वह अपनों ने बता दिया यह बच्चा बाइसाब तो मिल्किंग वीडियो दोस्तों इसकी भी आपको कवर करके दिखा रहा हूं या आप देख सकते हैं एडरस बाइसाब काया जिला जो स्री गंगनर रहा इस्टेड है राजस्तान श्री गंगनर जिले के रेलवेश टेसन बस्टेंड से मतर चार पांच किलो मिटर दूर बारा जैड विलेज का नाम है कोई भी भाई यहां पर उपस्ती तोकर बेंसें पच्येश करकर ले कर ले के जा स familiar फारम पर बेंसे रहती है इन में नहीं पसंदाती तो बार से दिल वाजने तब फिल्ड में फिर इक आ कर आपको बेंसें पच्येश करवा दी जाएगी कोई दिक्कत नहीं कोई तो मिल्किंग वीडियो दोस्तों आपके शामने पूरी लाइब आपको कवर करके दिखा रहा हूं बिल्कुल फ्रेश मिल्किंग वीडियो जो भी वीडियो देख रहे उनको बता जेता हूं खुद उपस्तित ओकर आप मिलकिंग चेक करकर दो टेम कोई भाई कर सकता है लिए हां ऑनलाइन ओफलाइन दोनों सुविदा है बाकवा की ज्यादा कोशिस खेंक आप खुद आओ और अपनी संतुष्टी मिलकिंग चेक करकर लेके जाओ अपना तसलिए करके लिए जाओ जी हाँ। अपनी तसली करते के लिए कि जाए। इस मिर्णी बेंस के नीचे अभी शोड़ा शतरह किलो दू नी बिल्कुल बिल्कुल शंदी भाई ऐटार लिटर है भाकी ये वाप के सामने हैं। जीजी हाँ मैं कि आठ एक लेटर दूद मान ले जी हां मान लेकश कुछ बिलकुल अभी लिटर लगा देंगे नापके बता देंगे बाए बाइअ आपकी आप बोलते हैं ठीक है आपकी बाद मान लेते हैं पर इसके दूँछ ज्यादा है तो दोस्तों यकित आप बाल्टी देखकर अनुमान लगा सकते हैं कि ये देख सकते हैं जी तो इसका पिचयार में जर रिपरोपे उसका डानर एक झामानर दाइब होगा